नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है जैक किसान HV में आज मैं एक नए ब्लॉब के साथ आपके साथ पेश कर रहा हूं आपके साथ आया हूं तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है मधु देसी मधुमक्खी जो एपीस सराना इंडी का उसकी फ्रेमें बनाएने का साइज ब दाले तो इसका एक फाइदा य है कि आप अगर एक बॉक्स से फ्रेम को निकाल करकर के दूसरी बॉक्स में डालते हैं तो प्रेम वों का शाइज बर्ाबर होगा और Bren अगर बाइदिवे आपके पास सो ऐब रहीं का एक आप पहले एक नंबस और बॉक्स का फ्रेम निकाल क घर कि आप 100 box जो 100 नम्मर वाले box में अगर फ्रेम डालेंगे तो आपका सैम उख तो यह size जो government का है मैं उस पर आपके साथ बात करता हूं तो please जो मेरे youtube channel पर नहें आयों है तो please वो मेरे youtube channel को subscribe करें बैल आइकन दवाएं और like जरूर करें दोस्तों कि दोस्तों हमें जो मदुमक्खी बॉक्स के लिए हमें चाहिए जो समान समान मदुमक्खियों के लिए तो बो क्या-क्या चीज़ एक तो आपको यह आप smoker यह आप खुद भी बना सकते हैं इसका बनाने का कोई बडाओ निया आपके वास प्रेक बच्चा हुआ डब्बे है उसे इस्तमाल कर सकते हैं आप इस तरह बना सकते हैं यह smoker है हमारे कई मित्रों ने मुझे एक मित्र न बताया कि उसने computer के एक फैन लगा करके उसने उससे smoker बना दिया तो बहुत अच्छे-च्छे कलाकार भी हमारे बीच में वह जुगार करने वाले हैं तो वैसे यह जु अगर आपको चाहिए तो आप Amazon से मंगवा सकते हैं या आप किसी मदुमख्य वालों से भी मंगवा सकते हैं या खुद भी जुगार कर सकते हैं आप एक टोपी लगाओ और जो जाली वाले दुपट्टे वगरा हैं उससे आप इस तरह करके एक नीचे रिंग लगा करके उस यह साफ करने के लिए या आपने कहीं से उठाना है तो आप उसे भी आप उठा सकते हैं उसके लिए यह चाहिए आपको ब्रश यह आपको चाकू चाकू आपको जैसे सफाई करनी है या शैद निकालना है या फ्रेमों को काटना है कुछ हुए उसके लिए एक चाकू यह हा तो यह चीज़ दी है और दोस्तों यह जुगाड मेरा है कुईन गेट यह मैंने खुद त्यार किया हुआ है तो यह कुईन गेट के लिए मैंने एक वीडियो बनाई हुई अगर किसी मित्र को इसका वीडियो देखना है तो प्लीज वो ऊपर गोलु जो रिंग आया हुआ इस अब मैं यसे वैसे ही काट करके वैसे ही फिट करता हूँ जैसे मैंने यह बताया आपको यह बताया आप ऐसे करें इससे क्यों ऊपकर मदुमक्खी इसमें बेठेगी वह सहल खुद बनाएगी और वह काम अच्छी तरह करेगी तो आप इन चीजों को अपने पास इस्तमाल क उपयोग करें तो मधुमख्य आएगी और सिजन आपका सेव का शुरू हो चुका है तो इसका कारे आप जोरों से शुरू करें तो चलते हैं आज शुरू करते हैं आज का कारें तो मैं पहले तो आपको मैं बना ही रहा हूं आज कल सभी को पता है कि मधुमख्यों का आना क्या भकते, बसंत जैसे शुरू हो चाती तो मदम ख्यां आने शुरू हो चाती हैं, यह आप देख सकते हैं, यह इसका साइज है, तो इसके दोस्तों यह जो लंबाई हमने रखी हुए, जो ISI, जो गौर्रमेंट, इंडिया गौर्रमेंट ने इसका साइज रखा हुए, वो है इसक इंच में बोलेंगे हम तो 13 इंच है, तो यह चुड़ाई आती है, इसकी जो है, यह चुड़ाई जो आती है, यह है इसका 67 इंच, और अगर सेंटीमेटर में हम करेंगे, तो यहां से इसका 19 सेंटीमेटर, अगर इंच में करेंगे तो 67 इंच, और सेंटीमेटर में करेंगे तो 19 cm और अब बात करते हैं नीचे वाले तो इसकी जो चुड़ाई है तो यह हमारा आता है इसमें 11 इंच यहां से यहां तक का 11 इंच और सेंटीमेटर में बोलेंगे तो 29 cm और इसका जो हमारी चुड़ाई है इसका जो चुड़ाई साएगा वो आएगा इसका 25 mm अब आता है इसकी खासकर जो यह चुड़ाई है यह खास्यत यह है कि आप जब भी आप दो फ्रेमें आपकी फिट होगी तो उसका एक बीच का गैफ रहेगा ताकि मदुमुख्ये का आ इस की मैं जा सके तो यह जो इसका जो डिस्टेंस है यह है तीन सेंटिमेटर सवाइंच तीन सेंटिमेटर और यह आपका निचे रहेगा आपको पॉंद इच ठोड़ा सकया ताकि मदुमुख्यां नीचे से आपका निकल सके तो मैं आपको एक प्रेम बताऊंगा जैसे की तो आपका जो मदुमक्खी का स्पेस है एक तो इसमें भी गुमने को जगह मिलेगी और यहां सपेस उन्हें गुमने के जगह मिल जाएगी तो यह है तो इसलिए आपका यह आपका हमेशह 3 cm और यह 67 इंच यह आपका 13 इंच यह है और इसे जोडने का जो तरीका है वह आप हवी कोल को यह इस्तेमाल जरूर करें और बीच में आपका होल करके इसके तार का इस्तेमाल करें तो अब आते हैं हमारा ये बॉक्स तो ये बॉक्स का जो है ये हमारा तल बनाया हूँ हमने इसे तल लगाया हूँ है जो बॉक्स का है तो इसकी जो चुडाई रखी हुई है ये हमारी 14 इंच है जो इसका अंदरमान 14 इंच है पूरा जो है और इसके बाद सेंटीमेटर में कर यह आया चुड़ाई चुड़ाई आया हमारी 14 इंच और 37 सेंटिमेटर और अगर यह आया लंबाई जिस साइड को हमने फ्रेम हैं लगानी है जैसी हमारी फ्रेम है तो यह आया हमारी लंबाई आया इसकी अगर यह 13 इंच यह अंदर मान की बात कर रहा हैं आपको यह सड़े 13 इंच अगर इसकी हम चुड़ाई सेंटिमेटर में करेंगे तो 34 सेंटिमेटर है तो गहराइ इसकी आप आठहीं करें इसकी जो यह घराए啊 region घरए पर जो जेज़ाए आएगी वो आएगी आपकी आठ इंच है और इसी तरह आप इसको करें थोड़ा सा आपका एक इस से दो इंच आप इसकी चोड़ाई जाधा रखें और होल आपका बिल्कुल नीचे टच होना चाहिए ताकि जमेन के साथ अगर मधुमख्या इसमें अगर बहार अपना कच्रा बगरा सफाई करें तो वो खुद बखुद निकाल करके बाहर करें तो यह आगया हमारा साइस साइस आगया तो मैं आज बना ही रहा हूं तो इसके साथ आपको बता देता हूं मैं किस तरह कर रहा हूं मैंने यह बना के रखे हूं है त्यार करके रखे हूं है इन्हें जोड प्लप करके इस का फायदा एक इसमें बौरल से निकंड行了 tag अका हृए दिया इस जी आप लू में आपकी बिलकुल सेंटर में आने चाहिए यह मैं आपको बता रहा हूँ, यह मैं पहले करता हूँ इसे, यह मेरी चौकट की बन गई है, अब मैं इसे तार डालूँगा, हम यह तार थोढ़ी मोटी है दोस्तों पर आप तार लेंगे तो आप बारिक से बारिक तार लें यह सागा, ताकि बारिक तार क्या होगा कि यह कवर हो जातीज मदवक्ती के फान में ज़्क्रांनारूद अच्छी, तरह, तुम यह तार डाल देता हूँ, यह मैंने तार डाल दिये अब यहां एक मेक लगा लेता हूं इस तार को यहां गुमा देता हूं ताकि यह टाइट हो सके और इसको मैं बैंड कर लेता हूं अब मैं इसे खेंचता हूं यह मैंने खेंच दिया यह टाइट हो गया है यह मैंने टाइट कर दिया यह देख सकता है अब दोस्तों यह फ्रेम होगी तो मदुमक्खी आएगी और बैठेगी सिदी इस पर मॉम बनाएगी तो बो नहीं हो सकता है इसके लिए हमें कुछ और त्यार करना पड़ेगा यह मैली फेरा की फ्रेम मैली फेरा का होल थोड़ा सा बड़ा होता है जो देशी मदुमक्खी है इसका होल छोटा होता है इसलिए हम यह लेंगे इसका थोड़ा कम भाग लेंगे थोड़ा सा काटा हुआ लगवगए आपने दो इंच लेना है और इसको इसी के बराबर काटना है यह अब इस होल में डालना है नीचे वाली जो होल है इसका मदमक्खी का जो फ्रेम में होल है छॉकट में जो जहरी है इसमें यह डाल दिया है इससे डालने का फाइदा यह हो जाता कि यह छिप्ट जाएगा अब क्या करूंगा मैं कि जो मदुमक्खी का मौम है जो बचवा इसे पिगला दूगा या दूसरा मौम बत्ती जो हमारी मौम बत्ती वाला मौम होता है उसे हम पिगला करके इसको यहां डाल देंगे जब यहां डालेंगे तो यह इसके अंदर यह चिपक जाएगा यह चिपक जाएगा और यह इसका फ टालेगी तो मधुमक्ही से बैठेगी और वो काम करना चुरु कर देगी यह पर खुद बधुद होल भी बनाएघी और उसमें पूरा मधुमक्ही का बुरुड के लिए बच्चों के लिए अंडों के लिए और शहइद के लिए पूरा सेल बनाएगी वो इस पर खुद बखुद कारे करेगी आपको इस तरह फ्रेमों को बनाना है थाकि मदुमक्खी इसमें जब आप रखेंगे तो वो इसका कारे अच्छी तरह कर सके दूसरा एक तरीका यह है कि आपके जो घरों में मदुमक्खी के बॉक्स है उसको साब करके इसे आप यहाँ फिट कर सकते है अगर आपको पता करना तो मैंने एक उस पर भी एक वीडियो बनाई हुई है तो आप उसे देख सकते हैं मैं कमेंटing box मैं उसका लिंक देकर रखता हूं आप उसे देख सन्ना की जो मैंने बनाया हुआ है का उसका अ बहरों के बह यह डालना है जैसे बोरी बगरा कुछ है, टाट पटी बगरा बोर डालना है, उसके उपर एक हमारा कवर आएगी और उसके बाद हमारा एक टॉप कवर आजाएगा, टॉप कवर पर आप हमेशा उस पर आप चादर जुरू लगाएं ताकि उसमें पानी न घुसे, और यह इस तरह आप एक बना सकते हैं, मदुमक्खी का बॉक्स, तो दोस्तो मेरी वीडियो को प्लीज आप लाइक करें, और हमारा जो कारे करने के, जो बताने का एक मकसद था वो यही था कि आप देशी मदुमक्खी पर जो काम करें, तो वो आप किस तरह करें, और उसको बॉक्स कसद और साइज है, वो मैं ने आपको बता दिया, और मेरी वीडियो को प्लीज आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बैल आइकन जरूर भाएं, धन्यावाद